एनएचपीसी ने जूनियर इंजीनियर के लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट है वो ओनली एग्जाम थ्रू होने वाला है। यहाँ पे कोई इंटरव्यू नहीं है, डायरेक्ट सिलेक्शन होगा आपके एग्जाम की बेसिस पे और एनएचपीसी अपना खुद का एग्जाम कंडक्ट करने वाली है और सैलरी भी आपको बहुत बढ़िया मिलने वाली है। और ये जो रिक्रूटमेंट है वो डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है। अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो क्या है इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या होगा इसका सिलेक्शन प्रोसेस और आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सभी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि जो भी एलिजिबल है वो इसमें अप्लाई कर सकता है। आपने लास्ट कुछ वीडियो को बहुत बढ़िया रिस्पांस दिया, आई होप सेम रिस्पांस आप इस वीडियो को भी दोगे। तो इस वीडियो के लिए लाइक का टारगेट रखते हैं हंड्रेड लाइक्स, तो जल्दी आकर इस वीडियो को लाइक कीजिए और 24 आवर्स में हंड्रेड लाइक कंप्लीट कर दीजिए ताकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। तो अभी बात करते हैं एनएचपीसी ने जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया उसके बारे में। तो क्या है नोटिफिकेशन, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हो करियर सेक्शन में यहाँ पे जूनियर इंजीनियर की रिक्रूटमेंट मेंशन की गई है और इसका नोटिफिकेशन मैंने डाउनलोड कर लिया है। आप यहाँ पे देख सकते हो जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी से शुरू होने वाला है, मतलब कल से शुरू होने वाला है, तो आप कल से अप्लाई कर सकते हो। कल सुबह ग्यारह बजे से एप्लीकेशन फॉर्म शुरू होने वाले हैं और लास्ट डेट की बात करें तो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी इसका लास्ट डेट होने वाला है। एनएचपीसी के बारे में बात की जाए तो ये हाइड्रो पावर कंपनी है, यहाँ पे पावर जनरेशन किया जाता है, वहाँ पर आपको जॉब मिल सकता है। यहाँ पे क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या कौन कौन एलिजिबल है उसके बारे में बात कर लेते हैं। बहुत सारी वैकेंसीज यहाँ पे होने वाली है, क्या एलिजिबिलिटी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे बात की जाए तो जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए वैकेंसी है और सैलरी की बात करें तो twenty nine thousand six hundred से लेकर one lakh nineteen thousand five hundred तक आपको सैलरी मिल जाएगी। तो बहुत बढ़िया सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है, सभी के लिए सेम सैलरी होगी। यहाँ पे जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी है और जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल के लिए वैकेंसी है। तो तीन ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है, एक सिविल, इलेक्ट्रिकल, थर्ड मैकेनिकल। तो यहाँ पे आपने फुल टाइम डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग से तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, मैकेनिकल से किया है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके डिप्लोमा में, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे अगर आपने बी बी टेक किया है विदाउट डिप्लोमा तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते, वो भी यहाँ पे चीज़ें मेंशन की गई है। तो यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो सभी के लिए थर्टी ईयर्स एज लिमिट होने वाली है और अगर आप एस सी कैंडिडेट हो तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन और ओबीसी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगा। वैकेंसीज की बात करें तो सिविल इंजीनियरिंग के लिए सिक्सटी एट वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए थर्टी फोर वैकेंसी है और मैकेनिकल के लिए थर्टी वन वैकेंसी अवेलेबल है। तो यहाँ पे वन ट्वेंटी से ज़्यादा वैकेंसीज अवेलेबल है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई करना। यहाँ पे सैलरी पैकेज तो मैंने ऑलरेडी मेंशन कर दिया है। यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी भी होने वाली है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल और ओबीसी के लिए टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी रहेगी। एस सी एस टी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है।
अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में हम बाद में बात करते हैं, बट पहले बात करते हैं इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैंने पहले ही आपको बताया कि यहाँ पे ओनली एग्जाम थ्रू रिक्रूटमेंट होने वाली है, कोई इंटरव्यू नहीं होने वाला। तो यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो एग्जाम के बेसिस पे होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पे होने वाली है, कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट यहाँ पे होने वाली है और टेस्ट सेंटर भी बहुत बड़े बड़े शहरों में हो जाएगा। तो सेंटर की बात करें तो अहमदाबाद, बैंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली, गैंगटोक, गुवाहाटी, हैदराबाद, ईटानगर, जयपुर, जम्मू, कोची, कलकत्ता, लखनऊ, मुंबई, पणजी, रांची, रायपुर, शिमला में यहाँ पे लोकेशंस होने वाले हैं, मतलब एग्जाम सेंटर्स होने वाले हैं। यहाँ पे टोटल 22 एग्जाम सेंटर्स दिए गए हैं। ओके, तो उस पर जाके आपको एग्जाम देना पड़ेगा। तो यहाँ पे एग्जाम का पैटर्न क्या होगा और एग्जाम क्या होने वाले इसके बारे में बात करते हैं। तो एग्जाम दो लैंग्वेज में होगी, इंग्लिश और हिंदी में। यहाँ पे तीन घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, 200 क्वेश्चन आपको देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे तीन डिफरेंट पार्ट्स रहेंगे। पहला पार्ट रहेगा 140 क्वेश्चन, जहाँ पे आपके कंसर्न डिसिप्लिन से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मतलब अगर आप सिविल से एग्जाम दे रहे हो या फिर सिविल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपका सिविल के क्वेश्चन रहेंगे, इलेक्ट्रिकल से हो तो इलेक्ट्रिकल के क्वेश्चन, मैकेनिकल से हो तो मैकेनिकल के क्वेश्चन। थर्टी क्वेश्चन जो है वो आपको जनरल अवेयरनेस से रहेंगे और लास्ट थर्टी क्वेश्चन जो है वो रीजनिंग के रहेंगे। तो इस तरह से एग्जाम होने वाला है। यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी होने वाली है, तो अगर आप करेक्ट आंसर करते हो तो आपको एक मार्क अवार्ड किया जाएगा, अगर आप रॉन्ग आंसर करते हो तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपके डिडक्ट किए जाएंगे। तो इस तरह से आपका एग्जाम होने वाला है, जो कि बहुत बढ़िया एग्जाम पैटर्न है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई करना, बहुत बढ़िया जॉब आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और इसके बाद जो फाइनल सिलेक्शन है वो आपके एग्जाम के स्कोर पे ही रहेगा, बाकी कुछ चीज़ें यहाँ पे नहीं होने वाली। और अगर आपने बी बी टेक किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते, बट अगर, अगर आपने डिप्लोमा किया है तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो सभी चीज़ें यहाँ पे मैंने मेंशन कर दी है और इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से भी डायरेक्टली चेक कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में फिर से एक बार बात करते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात की जाए तो एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो कल से मतलब थर्टी फर्स्ट जनवरी से शुरू होने वाले हैं और लास्ट डेट की बात करें तो ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी इसका लास्ट डेट होने वाला है और एप्लीकेशन फॉर्म भरने का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहाँ से फॉर्म भर सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।